हेलो class 10th के बच्चों, तो कैसे हैं आप लोग? एकदम मस्ती में हैं, ठीक है। तो पढ़ाई लिखाई बहुत अच्छे से हो रही होगी। टर्म वन का एग्जाम आने वाला है, तो आप लोगों की कैसी तैयारी है मुझे कमेंट में बताएं। और देखिए आज का जो मैं वीडियो लाया हूँ वो तो जानते ही है कि carbon and its compound का नेक्स्ट पार्ट में लाया हूँ, नेक्स्ट वीडियो जहाँ से मैं फिनिश किया था उससे आगे लाया हूँ। तो आज के इस वीडियो में बात करूंगा मैं homologous series of Aldehyde. जी सही सुना आपने, Aldehyde यानी Aldehyde का जो है homologous series कैसे होता है, कैसे लिखेंगे और उसका जनरल फार्मूला क्या होता है Aldehyde का, वो मतलब डिस्कस कर दिए थे ना, शायद नहीं किए थे, तो कर लेते हैं। और उस केमिक जो हमारा जनरल फार्मूला है उस जनरल फार्मूला से अभी हम लोग उसका homologous series लिखने वाले हैं। तो किसका? Aldehyde का। और उसके बाद Aldehyde का कुछ यूज देखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। तो हेडिंग लगाइएगा बच्चों आप लोग, भाग यहां से यार, तो बट ये ओहो हो, ये देखिए कितना इंक गिर गया। अरे भाई इसमें तो पूरा लोडेड इंक है। एक मिनट थोड़ा मुझे टाइम दीजिएगा इसको साफ करने का। तो बच्चों हेडिंग लगाइएगा homologous series of series of aldehyde. Aldehyde का homologous series आज हम लोग डिस्कस करेंगे। तो हेडिंग लगा लीजिएगा बच्चों, homologous series of Aldehyde. तो इसके लिए बाबू आप Aldehyde का homologous series लिखने के लिए आपको जानते ही हो कि जनरल फार्मूला पता होना चाहिए। तो इसके लिए जो जनरल फार्मूला होता है, जनरल फार्मूला आता है वो क्या आता है, C N H two N और लास्ट में O, ठीक है। इसके लिए एक और, या तो ये कर लो आप और C N H two N plus one और सी एच ओ लास्ट में ऐड कर दो। ये दोनों फार्मूला आप यूज कर सकते हो, ठीक है। तो मैं ज़्यादा प्रीफर करूंगा ये वाला फार्मूला इस्तेमाल करो, इससे आपका जो भी डाउट है वो क्लियर हो जाएगा, ठीक है। ये भी फार्मूला से कर सकते हो आप, लेकिन ज़्यादा ये इफेक्टिव है, ठीक है। वो दोनों सेम ही है, लेकिन आप ये कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। अब homologous series लिखना, अरे भाई इसमें से कितना इंक गिर रहा, ए भैया रुक जा तू, रुक जा तू, इसको मैं इससे साफ कर लेता हूँ। इसमें मैंने बहुत ज़्यादा इंक जो है फील कर दिया हूँ, भाई तू जा यहाँ से, ठीक है। तो आइए homologous series लिखना चालू करते हैं, ठीक है। अगर हम n की वैल्यू वन ले लेते हैं, n की वैल्यू वन ले लेते हैं तब क्या होगा हमारा केस। अगर n की वैल्यू टू ले लेते हैं तो क्या होगा यहाँ पर केस। अगर n की वैल्यू हम थ्री ले लेते हैं तब क्या होगा केस। और अगर n की वैल्यू हम फोर ले लेते हैं तब क्या होगा केस। चार केस देखेंगे वैसे तो, उसके बाद तो आप समझ ही जाओ, समझ ही जाओगे। तो वो फार्मूला रहा, फार्मूला क्या है, C N H two N और O, ठीक है। ये जीरो नहीं है, ये O है। तो n के जगह पे तो वन ही रखना है, टू इंटू वन और ये लास्ट में ओ। ये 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 जीरो नहीं है, ये ओ है, यानी ओ का मतलब ऑक्सीजन, ठीक है। तो सी एच टू ओ, ठीक है। इसका केमिकल फार्मूला क्या बनेगा? पहला homologous series C H two O. अब इसका स्ट्रक्चर कैसे बनेगा, इसका स्ट्रक्चर इस पर गौर फरमाइए। ये कार्बन यहाँ से ऑक्सीजन जुड़ेगा डबल बॉन्ड से, कार्बन से, और यहाँ पे हाइड्रोजन और यहाँ पे हाइड्रोजन, ठीक है। फू, अब इसका नाम तो हम जानते हैं भाई, ये C C H O, C H O यानी एल्डिहाइड ग्रुप है। तो हम जानते हैं कि जहां पर एल्डिहाइड ग्रुप होता है, जहां से ऑक्सीजन और हाइड्रो, ये इस तरह से ऑक्सीजन डबल बॉन्ड से जुड़ा है, तो वही कार्बन एल्डिहाइड ग्रुप तो होता है, वही तीनों C H O aldehyde group, तो उसी कार्बन को फर्स्ट नंबर देते हैं। तो यहाँ पर इसको हम फर्स्ट नंबर दे दिए। भाई कितना गिर रहा है रे भाई, तू गिर जा, तू गिर जा, ले, हाँ। तो उसी कार्बन को फर्स्ट नंबर देते हैं, तो इसको फर्स्ट नंबर दिए। अब इसको फर्स्ट नंबर हम दिए, इसका नेम क्या हो जाएगा? कितना कार्बन है? एक कार्बन है। एक कार्बन को क्या पढ़ते हैं? मिथ, सिंगल बॉन्ड है तो एन। अच्छा, ये कार्बन से ऑक्सीजन डबल बॉन्ड से जुड़ा है बाबू। यहाँ पर जब कार्बन कार्बन के बीच में अगर डबल बॉन्ड रहता है, कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड रहेगा, तब हम उसमें ईन लगाते हैं। अगर कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड रहेगा तब इन लगाते हैं। अब कार्बन ऑक्सीजन के बीच में डबल बॉन्ड है तो इससे कोई हमको फर्क नहीं पड़ेगा। तो मिथ सिंगल बॉन्ड है ये कार्बन के बीच में, वैसे तो कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में, फिर भी कार्बन ए एन ई लग जाएगा। और कितना नंबर पोजीशन पे यहाँ पे हमारा फंक्शनल ग्रुप है? फर्स्ट नंबर पर। और कौन सा फंक्शनल ग्रुप है? तो अल, यानी अल लगाएंगे। क्यों? क्योंकि एल्डिहाइड है तो एल्डिहाइड में अल लगाते हैं। क्योंकि यहाँ पर ये वॉवेल है तो ये वाला प्राइमरी सफिक्स का वॉवेल ड्रॉप हो जाएगा, इसका नाम मिथ एन वन अल होगा। आईयूपीएसी कहती है कि फर्स्ट नंबर का जो पोजीशन है, फर्स्ट पोजीशन लिखो या ना लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता, तो आप ना लिखो या लिख लो कोई दिक्कत नहीं है, समझाने के लिए मैं यहाँ पे लिखा, ठीक है। अच्छा, या इसको हम ऐसे लिख सकते थे मिथ मिथ एन अल, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ई हमने ड्रॉप कर दिया। अच्छा, इसका ना एक कॉमन नाम भी बहुत फेमस है, इसका एक कॉमन नेम बहुत फेमस है, इसको आपको नोट करना ही चाहिए। इसका कॉमन नाम है फॉर्मल डिहाइड। इसका कॉमन नाम याद रखिएगा फॉर्मल डिहाइड, ठीक है। इसका बहुत सारा यूज भी होता है, वो सारा हम देखेंगे फॉर्मल डिहाइड का, ठीक है। जैसे फॉर्मल डिहाइड, जैसे हमारा हमारा नहीं, जैसे कुछ जीव है, जैसे सांप है, स्नेक है, या खरगोश है, या कोई भी जैसे मेढक है, मछली है, कोई भी, उसको प्रिजर्व करके रखा जाता है फॉर्मल डिहाइड वाले सोल्यूशन में, उसको बहुत दिनों तक प्रिजर्व करके रख सकते हैं। बायोलॉजिकल लैब में जो है, आप देखे होंगे आपके स्कूल में जो बायोलॉजिकल लैब होगा उसमें मछली डाला गया है एक सोल्यूशन में, तो एक सोल्यूशन में सांप रहता है, एक सोल्यूशन में खरगोश रहता है, एक सोल्यूशन में कुछ और रहता है।
तो इस तरह के बायोलॉजिकल चीज़ों को एक सोल्यूशन में रखा जाता है, वही सोल्यूशन होता है फॉर्मल्डिहाइड का सोल्यूशन। उससे जो है ना वो चीज़ें खराब नहीं होती है, मरने के बाद भी खराब नहीं होती, उसका सेल जो है डिस्ट्रॉय नहीं होता है, सड़ता नहीं है, ठीक है। अब आगे देखते हैं, इसका सेकंड Homologous Series क्या होगा, ये फर्स्ट हो गया ना, अब क्या हो जाएगा, एन के जगह पे टू रखेंगे, C two H two into two और लास्ट में O, C two H four O, एक ये बन गया। अब इसमें दो कार्बन यहाँ, एक कार्बन यहाँ, जानवे करते हैं, या तो इधर ओ डाल दीजिए या इधर डाल दीजिए, हमेशा कॉर्नर में होता है क्योंकि टर्मिनल पोजीशन पे होता है ना, टर्मिनेटिंग फंक्शनल ग्रुप होता है एल्डिहाइड, तो या वो तो हमेशा लास्ट में ही होगा कार्बन के, या तो इधर लिख दो लास्ट में या तो इधर लिख दो, समझ में आया। डबल बॉन्ड से ऑक्सीजन और यहाँ पे हाइड्रोजन, एक वैलेंसी सेटिस्फाइड तो तीन हाइड्रोजन, ठीक है। अब इसका नेम लिख लो, I U P S C name क्या होगा, ये इसको फर्स्ट पोजीशन देंगे क्योंकि एल्डिहाइड ग्रुप यहाँ पे है, और इसको सेकंड पोजीशन यानी सेकंड नंबर देंगे, तो यहाँ पर क्या नाम हो जाएगा इसका, इथ, सिंगल बॉन्ड है तो एन, और फर्स्ट पोजीशन पर एल्डिहाइड है तो सेकेंडरी सफिक्स में हम लोग अल लगाते हैं। अब यहाँ पर ए है यानी वोवेल है तो ई को कट कर देंगे, इथेन वन अल, या वन लिखो या ना लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता। इसका नाम ये भी हो सकता था इथेन अल, इथेनल, ठीक है। अब इसका भी एक कॉमन नाम बहुत फेमस है, कॉमन नेम, कॉमन नेम इसका भी बहुत एक फेमस है, उसका नाम है एसीटल्डिहाइड, एसीटल्डिहाइड, ठीक है। यानी इथेनल का जो कॉमन नेम होता है उसका नाम है एसिटल्डिहाइड, एसीटल्डिहाइड। फिर से बोलिएगा, प्रॉब्लम हो रही है बोलने में तो मेरे साथ बोलिएगा, एसीटल्डिहाइड। और मेरे हाथ का क्या पोजीशन है आप देख सकते हैं। ओ भाई इसमें इतना ना मैं इंक भर दिया हूँ कि मेरा बुरा हाल है, इसको तो मुझे साफ करना पड़ेगा अच्छे से, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, तो ये समझ में आया। अब अगर एन की वैल्यू थ्री रख दूँ मैं, अरे यार बहुत ज़्यादा भर दिया हूँ ना मैंने इसमें, चलो इसको मैं अच्छे से झाड़ लेता हूँ, चलो झाड़ लिया मैंने। इसके बाद एक बार पोंछ भी देता हूँ तो सही रहेगा। चलिए जी, डिस्टर्ब कर रहा हूँ आप लोगों को, सॉरी वेरी सॉरी। चलिए एन के जगह पर अगर थ्री रख दे तो C three H two into three और O C three H six O. अब इसका स्ट्रक्चर कैसे बनेगा, तीन कार्बन एक दो तीन। आप जानते ही हो कि एल्डिहाइड ग्रुप जो होता है वो हमेशा टर्मिनल पोजीशन पर होता है, यानी लास्ट में, या तो इधर लिख दो या इधर लिख दो, तो मैं इधर लिख देता हूँ, ठीक है। डबल बॉन्ड से ऑक्सीजन और यहाँ पर हाइड्रोजन, दो वैलेंसी सेटिस्फाइड तो दो हाइड्रोजन, एक वैलेंसी सेटिस्फाइड तो तीन हाइड्रोजन। अब इस यहाँ पे देखिए एल्डिहाइड ग्रुप है, टर्मिनल पोजीशन ये है, तो इसको फर्स्ट नंबर देंगे, इसको सेकंड नंबर, इसको थर्ड नंबर। इसका नेम क्या हो जाएगा, I U P S C name, I U P S C name क्या हो जाएगा, इसका नाम हो जाएगा, तीन कार्बन है तो प्रोप लगाते हैं, सिंगल बॉन्ड है तो एन और फर्स्ट नंबर पोजीशन पे अल, तो इसका नाम हो जाएगा प्रोपेन वन अल, लेकिन ये ई कट जाएगा क्योंकि यहाँ पर ए है। इसका नाम क्या हो जाएगा, प्रोपेन वन अल, या इसको प्रोपेनल भी पढ़ते हैं, प्रोपेनल। कुछ बच्चे यहाँ पे कमेंट करेंगे सर ये सब मुझे पता है, आगे पढ़ाओ, तो आप वीडियो को थोड़ा स्किप कर दो, ठीक है, कर सकते हो, ये सब बेसिक बात है, आपको पता ही होगा। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं। इसका आप कॉमन नाम ज़्यादा फेमस नहीं है, ये दोनों का फेमस था, आपके लेवल का था तो मैंने बता दिया, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। अब फॉर्मूला तो यही है, C four H two into four और ओ लगा दीजिए तो सी, अब इसका स्ट्रक्चर देख लेते हैं। सी पहले ये बना ले, सी फोर एच एट और ओ, इसका स्ट्रक्चर कैसे बनेगा, चार कार्बन है, एक दो तीन चार, टर्मिनल पोजीशन पे आप लगाओ तो टर्मिनल पोजीशन ये है, तो यहाँ पर मैंने ओ और यहाँ पर हाइड्रोजन, दो वैलेंसी सेटिस्फाइड तो दो हाइड्रोजन, दो सेटिस्फाई तो दो हाइड्रोजन, एक सेटिस्फाई, एक सेटिस्फाई तो तीन हाइड्रोजन। ओके, चलिए अब यहाँ पर हम कर ले इस टर्मिनल वाले पोजीशन यानी फंक्शनल ग्रुप है एल्डिहाइड वाला, तो यहाँ फर्स्ट नंबर पोजीशन इसको देंगे, इसको सेकंड, इसको थर्ड, इसको फोर्थ। इसका नाम क्या हो जाएगा, चार कार्बन है तो ब्यूट, सिंगल बॉन्ड है तो एन, कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड होना चाहिए, कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड होना चाहिए। यहाँ पर कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में सिंगल बॉन्ड है तो आप ई एन ई नहीं लगा दीजिएगा, ये याद रखिए, कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड होता है तब हम ई एन ई का यूज करते हैं बाबू। और किसमें किसमें करते हैं, तो प्राइमरी सफिक्स में करते हैं। तो अब उसके बाद कितने नंबर पोजीशन पे, यहाँ पे एल्डिहाइड है तो फर्स्ट नंबर पोजीशन पे, और एल्डिहाइड के लिए सेकेंडरी सफिक्स यूज करते हैं अल, तो अल लगा दिया। अब ये वॉवेल है तो यहाँ वाला जो यानी सेकेंडरी सफिक्स का जो वोवेल है पहला अक्षर, तो प्राइमरी सफिक्स का वोवेल को ड्रॉप कर देते हैं, हटा देते हैं। या इसको ऐसे भी लिख सकते थे ब्यूटेन अल, यानी फर्स्ट पोजीशन लिखो या ना लिखो फर्क नहीं पड़ता, ऐसा मैं नहीं आई यू पी एस सी कहती है। तो ये सारा था functional group, sorry homologous series, किस फंक्शनल ग्रुप का, तो एल्डिहाइड का। तो ये था, तो आप ये सारा लिख ले, ऐसा पूछ सकता है। तो फर्स्ट homologous series क्या था, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, क्या था, फर्स्ट था C H two O, second क्या था सी, कहाँ गया भाई, C two H four O, third क्या था C three H six O, C four H eight O. अब देखिए यहाँ पर इन दोनों के बीच का अंतर सी एच टू आएगा, सी एच टू मॉलिक्यूल का आएगा ही आएगा। क्यों? क्योंकि एक कार्बन से दूसरे कार्बन पर जाने में कितना कार्बन का डिफरेंस लग रहा है, एक कार्बन का, दो कार्बन, दो हाइड्रोजन से चौथे हाइड्रोजन तक आने में कितना हाइड्रोजन का डिफरेंस लग रहा है, दो हाइड्रोजन का डिफरेंस लग रहा है। इसी के लिए इन दोनों कंजुकेटिव मॉलिक्यूल्स यानी कंजुकेटिव कंपाउंड्स के बीच का जो डिफरेंस होता है वो सी एच टू मॉलिक्यूल्स का होता है। अगर मास के हिसाब से भी देखो तो मास का भी डिफरेंस अगर इन दोनों का बात करें C H, C two H four O और सी थ्री एच सिक्स ओ का, तो इसका भी मास का डिफरेंस फोर्टीन यू ही आएगा। ठीक है, ये बातों को नोट करें आप, तो जल्दी से नोट करें आप। आई थिंक आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा ये सारा बात। अगर ये समझ में आ गया, Homologous Series आप समझ गए Aldehyde ग्रुप का, तो बहुत अच्छी बात है। अब हम देखेंगे Aldehyde का जो ये फंक्शनल ग्रुप है Aldehyde, इसका यूज कहाँ कहाँ पर होता है, क्योंकि इसका यूज पूछ देता है कहीं कहीं पर। ठीक है, तो बहुत बार क्वेश्चन एग्जाम में आया है Aldehyde का जो यूज है। ठीक है, अब क्वेश्चन जानते हो कैसे पूछता है, कहता है कि एक्स नाम का एक कंपाउंड है जो बायोलॉजिकल चीज़ों को प्रिजर्व करने के लिए, जैसे कोई मरा हुआ है चीज़, स्नेक वगैरह, उसको प्रिजर्व करने के लिए उस सॉल्यूशन का यूज किया जाता है। तो आपको पता ही नहीं कि वो सॉल्यूशन था क्या, तो इस सब का यूज़ जाना पड़ेगा ना। तो पहले इसको नोट करें, अब इसको मिटाते हैं, उसके बाद हम इसका यूज देखते हैं। ठीक है, तो पहले इसको लिखें, हम इसको मिटाते हैं। तो मिटा दें बच्चों इसको, चलिए भाई मिटा देते हैं इसको। I think आपको Homologous Series समझ में आया होगा Aldehyde वाला। तो चलिए अब नेक्स्ट बात कर लेते हैं हम लोग। अब हम यूजेस देखेंगे, Aldehyde ग्रुप का यूज क्या होता है। तो मज़ा आ रहा होगा आज के क्लास में आपको बच्चों। चलिए मैं पहले मिटा लेता हूँ इसको, क्योंकि ये गहरा दिख रहा है ना, क्योंकि इसमें मैंने बहुत सारा इंक डाल दिया था, इसी के लिए बहुत बार आप डिस्टर्ब भी हुए हो। Really sorry for this. अब हम लोग देखेंगे यूजेज। मेरा हाथ देखिए क्या हाल हो गया है। अब हम लोग देखेंगे यूजेज किसका, तो यूज हम देखने वाले हैं Aldehyde का। तो देखिए अब आ गया आपके सामने यूज। तो देखिए आ गया हमारा Aldehyde का यूज बच्चों। तो देखिए क्या है पहला यूज क्या है Aldehyde का। तो Aldehyde ग्रुप में ही, यानी Aldehyde का ही फर्स्ट Homologous Series याद है आपको, वही क्या था, फॉर्मल्डिहाइड। ठीक है, फॉर्मल्डिहाइड था, जिसका काम क्या है, देखिए formaldehyde solution is used in biological lab. हम अभी जस्ट बताए थे कि फॉर्मल्डिहाइड सॉल्यूशन जो होता है उसका यूज बायोलॉजिकल लैब में किया जाता है for the preservation of animal specimens, यानी वो जो फॉर्मल्डिहाइड सॉल्यूशन होता है उसका यूज क्या चीज़ में किया जाता है, तो बायोलॉजिकल लैब में किया जाता है। कोई चीज़ मरा हुआ है, ठीक है, किसी चीज़ के बॉडी को प्रिजर्व करके रखना है बहुत लंबे समय तक, तो उसको क्या कर, किया जाता है, फॉर्मल्डिहाइड सॉल्यूशन में रखा जाता है, जिससे क्या होता है कि वो बिना उस वो शरीर जो है उसका बॉडी बिना खराब हुए वो सॉल्यूशन बहुत अच्छे ढंग से उसको रखता है, उसका सेल जो है डिस्ट्रॉय नहीं होता है, वो एकदम बहुत अच्छे से रहता है उसमें। अगला यूज क्या है, formaldehyde helps in the testing of drugs and also used in photography. तो फॉर्मल्डिहाइड देखिए पहला यूज तो ये बायोलॉजिकल लैब में होता है, दूसरा यूज फॉर्मल्डिहाइड, भाई यही है ना homologous series है, फर्स्ट homologous series है। क्या होता था उसका भाई, उसका जो आप फॉर्मल्डिहाइड का स्ट्रक्चर बनाए तो इसी तरह से था ना, फॉर्मूला क्या था, सी एच टू ओ, यही तो था फॉर्मूला, केमिकल फार्मूला यही तो था फॉर्मल्डिहाइड। ये फॉर्मल्डिहाइड का यूज जो है ना ड्रग्स को टेस्ट करने में किया जाता है, यानी दवा उवा को टेस्ट करने में किया जाता है, ठीक है। और उसका यूज जो है फोटोग्राफी में भी होता है, फोटोग्राफी, ठीक है, ओके। नेक्स्ट है production of acetic acid. Acetic acid जानते हैं, अभी जानते नहीं होंगे आई थिंक, यानी ये जो एल्डिहाइड है ना उसके बाद हम लोग कीटोन्स के ऊपर बात करेंगे नेक्स्ट, अगला फंक्शनल ग्रुप है, और कीटोन के बाद हम लोग कार्बोक्सिलिक एसिड के बारे में बात करेंगे, और कार्बोक्सिलिक एसिड का second homologous series acetic acid होता है, यानी उसको इथानोइक एसिड बोलते हैं, वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, ठीक है। तो टेंशन नहीं लीजिए कि ये एसिटिक एसिड सर क्या बता दिए, तो वो नेक्स्ट वीडियो आएगा तो उसमें आप लोग देख लेंगे, समझ जाएंगे अच्छे से। और वैसे भी एसिड बेस एंड सॉल्ट अगर आप लोग को पढ़ाए होंगे हम, यानी आप लोग पढ़े होंगे, तो एसिटिक एसिड का जरूर हम डिस्कशन किए होंगे, क्योंकि यह वीक एसिड होता है, ठीक है। वीक एसिड होने के कारण इसका जो ये वाला एच है यही जो है H प्लस आयन में कन्वर्ट हो पाता है, क्योंकि यहाँ पर जो ऑक्सीजन है वो इलेक्ट्रोनिगेटिव होता है, और जिसके वजह से एक इलेक्ट्रॉन जो है ऑक्सीजन जो है हाइड्रोजन से छीन लेता है, अट्रैक्ट कर लेता है, और जिसके वजह से ये हाइड्रोजन एक इलेक्ट्रॉन लॉस करके H प्लस आयन बना देता है। तो ये सारा हम एसिड बेस एंड सॉल्ट में बताएंगे, लेकिन इसका जो है ना वो हम वो हमारा इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में था ना वो, वो सब बात, लेकिन ये सब चीज़ जो है कार्बन के बारे में हम लोग अभी पढ़ेंगे तो वो पूरा ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में ही पढ़ेंगे, तो इसके बारे में और सारा डिटेल्स से बात करेंगे तो नेक्स्ट वीडियो में। अब आगे देखिए क्या है कि production of acetic acid and pyridine derivatives is possible from the compound of क्या है एसिटल्डिहाइड, यानी ऐसा एसिटल्डिहाइड जो है बाबू, एसिटल्डिहाइड इसी से, यानी ये हमारा एल्डिहाइड का सेकेंड homologous series था, था कि नहीं, उसका कॉमन नाम था ना एसिटल्डिहाइड का, हमारा एल्डिहाइड का जो सेकेंड homologous series था वही तो था एसीटल्डिहाइड, और एसीटल्डिहाइड कंपाउंड के द्वारा ही हमारा जो एसिटिक एसिड है, ठीक है, ये सब चीज़ बनता है। इसी ये सब चीज़ जो है एसीटल्डिहाइड के कारण ही बनता है। आगे बोलते हैं, आगे देखते हैं, आगे है बेंजल्डिहाइड। ओ भैया ये बेंजल्डिहाइड क्या होता है वो भी देख रहे हैं। तो बेंजल्डिहाइड पहले आपको समझा देते हैं क्या होता है बेंजल बेंजल्डिहाइड। चलिए, उसका जो केमिकल फार्मूला होता है ना बेंजल्डिहाइड का केमिकल फार्मूला, वो मैं बात कर लेता हूँ। वो होता है सी सिक्स एच फाइव और सी एच ओ। याद रखिएगा ये बेंजल्डिहाइड, वैसे तो क्लास टेंथ में ज़्यादा नहीं है या है ही नहीं इसके बारे में, लेकिन क्लास इलेवन ट्वेल्थ में जाओगे तो इसके बेंजल्डिहाइड के बारे में बहुत आपको पढ़ना है, क्योंकि इसका जो स्वाद होता है थोड़ा कड़वा होता है। तो बेंजल्डिहाइड, चलो इसका स्ट्रक्चर भी देखते हैं बना के। अब क्या होता है कि नहीं, बेंजल्डिहाइड यानी बेंजल मतलब यानी बेंजीन जैसा आपको कुछ फील हो रहा है। बेंजल्डिहाइड मतलब क्या बेंजीन जैसा कुछ फील हो रहा है? बेंजीन, बेंजीन से ही कहीं तो नहीं बेंजल्डिहाइड बना है। डेफिनेटली आप सही सोच रहे हैं। तो बेंजल्डिहाइड जो है बेंजीन से ही बना है। तो बेंजीन का आपको स्ट्रक्चर बनाने आता है, इस तरह से पहले हेक्सागोनल स्ट्रक्चर बनाना पड़ेगा। हुर्र हुर्र, ये रहा हुर्र। अब यहाँ पर एक डबल बॉन्ड, तो एक छोड़कर डबल बॉन्ड हमको देना पड़ता है इस तरह से, ठीक है। और यहाँ पर तो हाइड्रोजन लगेगा, यहाँ पे तो आपको पता है। और कहीं यहाँ मान चले यहीं पर हमने यहाँ पे एक कार्बन होगा, ठीक है, और कहीं पर जाने के बाद यहाँ पर डबल बॉन्ड, समझे, और उसके बाद डबल बॉन्ड से ऑक्सीजन जुड़ा रहेगा इस तरह से, ठीक है। और उसके बाद यहाँ से एक हाइड्रोजन इस तरह से यहाँ पर जुड़ा रहेगा। तो ये बेंजल्डिहाइड का स्ट्रक्चर है, बेंजल्डिहाइड का स्ट्रक्चर है, बेंजल्डिहाइड का। अगर इसी को सिंपलेस्ट फॉर्म में बनाए तो इस तरह से हम बना सकते हैं। पहले बेंजीन बना लिए इस तरह से, कार्बन कार्बन, ये कार्बन, ये कार्बन, ये कार्बन, ये कार्बन, ये सिंगल बॉन्ड से पहले जोड़ लो, फिर डबल बॉन्ड लगाएंगे, टेंशन नहीं लेना। इसमें अगर डबल बॉन्ड लगाए तो अगला वाला जो है सिंगल बॉन्ड होगा, इसमें डबल बॉन्ड लगाए तो अगला वाला सिंगल बॉन्ड, उसके बाद अगला वाला डबल बॉन्ड, इस तरह से हो गया। अब देखिए एक वैलेंसी कंप्लीट है तो यहाँ पे एक हाइड्रोजन, यहाँ पे भी एक हाइड्रोजन, यहाँ पर भी एक हाइड्रोजन, दिख नहीं रही होगी नीचे वाला हाइड्रोजन समझ लीजिएगा, यहाँ वाला एक हाइड्रोजन, यहाँ वाला एक हाइड्रोजन और यहाँ वाला एक हाइड्रोजन। होता क्या है, एक हाइड्रोजन रिमूव हो जाता है और एक हाइड्रोजन रिमूव होने के बाद वहाँ पर हमारा एल्डिहाइड ग्रुप लग जाता है। यहाँ पे कार्बन और यहाँ से ऑक्सीजन और एक हाइड्रोजन इस तरह से जुड़ जाता है। देखिए इसी तरह से स्ट्रक्चर है ना, हाँ भले इस हाइड्रोजन को यहाँ लगा दीजिए उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। और यही बेंजल्डिहाइड का स्ट्रक्चर होता है। और यही देखिए ये, ये जो है ना, ये, ये एल्डिहाइड ग्रुप जुड़ा हुआ है, ठीक है, एल्डिहाइड ग्रुप, समझ रहे हैं, क्योंकि एक हाइड्रोजन से रिमूव, एक हाइड्रोजन यहाँ पे रिमूव होकर एल्डिहाइड ग्रुप लग गया। इसी के लिए बेंजीन में से एक हाइड्रोजन रिमूव हो गया और जाके एल्डिहाइड ग्रुप लग गया, तो बेंजल्डिहाइड बन गया। क्या बन गया? बेंजल्डिहाइड। तो चलिए इसके स्ट्रक्चर में हम काहे घुस गए, चलिए आगे पढ़ते हैं। तो benzaldehyde is an essential components for the production of perfume, यानी बेंजल्डिहाइड एक ऐसा कंपोनेंट होता है, मतलब बेंजल्डिहाइड जो है इसेंशियल कंपोनेंट होता है, यानी बहुत ज़रूरी वाला, ज़रूरी चीज़ होता है। किस चीज़ के लिए, किस चीज़ के प्रोडक्शन के लिए? परफ्यूम के प्रोडक्शन के लिए, कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स के प्रोडक्शन के लिए, डाइज वगैरह जो होता है उस सब के प्रोडक्शन के लिए बेंजल्डिहाइड बहुत ही इसेंशियल कंपोनेंट होता है। यही सब इसका यूज है एल्डिहाइड का। तो बहुत अच्छा यूज था एल्डिहाइड, एल्डिहाइड का, तो हमने सारा चीज़ यूज देख लिया है, ठीक है। तो, तो ये सब आई थिंक आप नोट कर ले, पहले नोट कर ले, हम समय दे देते हैं। चलिए नोट कर ले पहले आप, चलिए भाई आप नोट कर लिए हैं, चलिए तो आई थिंक आप नोट कर लिए होंगे ये सारा चीज़। तो क्या आज का क्लास आपको बहुत अच्छा लगा होगा, मज़ा आया होगा, नए नए चीज़ को सीखे होंगे आप। तो ठीक है, इस तरह से पढ़ाई करते रहिए, एकदम मन लगा के, एकदम हिम्मत से पढ़ाई कीजिए। और टर्म वन का एग्ज़ाम आ रहा है, तो हम क्या करेंगे, हम जो है सीरीज़ लाएंगे, एक ऑब्जेक्टिव का सीरीज़ लाएंगे जिसमें पूरा तरह से, जैसे चैप्टर वन है केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन, उससे कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस बन सकते हैं वो सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को हम लोग डिस्कस करेंगे। और ऐसा वैसा नहीं, वो अच्छे लेवल का होगा, एसर्शन रीजन तरह का, एसर्शन और रीजन और वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन जिस तरह से सीबीएसई पूछती है उसी तरह से ऑब्जेक्टिव्स का मैं प्रैक्टिस करवाऊंगा बहुत अच्छे तरह से, और अच्छे लेवल्स के क्वेश्चन को उठाऊंगा। ऐसा नहीं कि छोटा मोटा क्वेश्चन उठाऊंगा, बहुत अच्छा लेवल जो जिस तरह से सीबीएसई क्वेश्चन पूछती है। होता क्या है कि बहुत सारे बच्चे मुझे बोलते हैं, बहुत सारे, यानी हम अभी चार साल से हम क्लास टेंथ को पढ़ा रहे हैं और चार बैच मैंने अभी तक पढ़ाया है। तो क्या है कि सभी बच्चे यही मतलब हमसे शिकायत करते हैं कि सर पढ़ तो मैंने सब लिया, पूरा सिलेबस पढ़ लिया, लेकिन जैसे ही हमारे हाथ में क्वेश्चन आता है तो ऐसा लगता है कि अरे यार कहाँ से पूछ दिया है, ये सिलेबस से पूरा आउट ऑफ सिलेबस है। तो उसके बाद और कहता है मेरा स्टूडेंट कि सर जब पूरा अच्छे से अध्ययन करते, पूरे अच्छे से दिमाग लगा के एक एक पॉइंट को पढ़ते हैं सर, एक एक क्वेश्चन को पढ़ते हैं, तब फील होता है कि सर ओहो ये सब तो हम पढ़े हैं, लेकिन क्वेश्चन बहुत घुमा के पूछा है सीबीएसई। याद रखिए सीबीएसई अपना लेवल कभी छोड़ती नहीं है, सीबीएसई अच्छा क्वेश्चन ही पूछती है, सीबीएसई घुमा के ही क्वेश्चन पूछेगी। तो हम लोग को भी थोड़ा घुमावदार बनना होगा, ठीक है। तो वो सारा हम ऑब्जेक्टिव का सीरीज लेके आते हैं आपके लिए, बस सपोर्ट करते रहें मुझे। तो ये सारा बात उतार ले, ठीक है बच्चों, तो उतार लिए होंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, पढ़ाई करते रहिए, ऑल द वेरी बेस्ट।